Hello everyone and welcome to this session. और इस सेशन के अंदर हम python के बारे में हम लोग डिस्कस कर रहे थे और जैसा आप देख सकते हैं इस स्टेटमेंट के अंदर हम चेक करने वाले हैं, we are covering the basics of Pythons. तो सबसे पहले जो स्टेटमेंट है, जब भी आप किसी भी प्रोग्राम को आप यूज़ करते हो, सबसे स्टार्टिंग हम लोग करते हैं the program which is hello world. यानी कि अगर आपके पास कोई भी स्ट्रिंग है तो कैसे हम उस स्ट्रिंग की वैल्यू को हम print कर सकते हैं। और जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, this is the most simple system, जो सबसे सिंपल जो हमारे पास है, this is print hello world. तो यानी कि python में अगर आप चेक करेंगे, जो भी आपकी स्ट्रिंग है, आप सिर्फ इस स्ट्रिंग को आप यहाँ से डालेंगे, जस्ट राइट print, एंड आपकी जो स्टेटमेंट है, जो उसका आउटपुट है, वो आपके पास यहाँ पर आ जाएगा, राइट। सो जैसे कि अगर आप यहाँ पर देखेंगे, अगर ये जो प्रोग्राम मैंने ऐसे बनाया है, अगर मुझे इस प्रोग्राम को मुझे एग्जीक्यूट करना है, then I can click on run. तो मैं रन आप करेंगे तो इसका जो आउटपुट है आप यहाँ से देख सकते हैं। सो now अगर आपको कोई Variable अगर आपको क्रिएट करना है, तो जैसे आपको बताया था कि जब भी मैं सी यूज़ कर रहा हूँ, सी प्लस प्लस यूज़ कर रहा हूँ या python आप यूज़ कर रहे हैं, तो उन सभी केस में आपको ये बताना होता है कि जो भी आपका Variable है वो किस टाइप का है। आपका जो Variable है क्या वो इंटीजर है, क्या वो एक फ्लोट टाइप की वैल्यू है, या फिर वो आपके पास एक कैरेक्टर है, या फिर आपके पास एक स्ट्रिंग है। तो इस तरह के बहुत सारे Variables हम लोग जनरली यहाँ से यूज़ करते हैं। बट python में क्या है कि जो भी Variable है, जिस टाइप का Variable है, वो ऑटोमेटिकली ही अलोकेट हो जाएगा। हमें ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि ये इंटीजर है या फिर ये फ्लोट है या फिर ये कैरेक्टर है या फिर स्ट्रिंग है, ये सब हमें बताने की ज़रूरत नहीं है। आप simply you can create a variable. जैसे आप यहाँ से देख सकते हो, हेलो ये एक Variable है और ये इसकी एक वैल्यू है। तो इस वैल्यू को अगर आप चेक करेंगे तो इसका मतलब है एक Variable बनेगा जिसका नाम होगा हेलो और इसकी जो वैल्यू यहाँ पर सेव होगी वो होगी यहाँ पर 5। और अगर मैं इसकी वैल्यू को यहाँ पर print कर सकते हैं, अब जैसे कि अगर मैं स्टेटमेंट को मैं यहाँ से print करने की कोशिश करेंगे, just run and you can see the output is 5। तो आउटपुट जो है वो यहाँ पर 5 होगा। उसी तरीके से अगर इस स्ट्रिंग में, जैसे मैंने बताया था कि ये जो है ना, ये फाइव, फाइव is a, ये जो है एक इंटीजर है, लेकिन अगर इंटीजर की जगह पर मैं कोई स्ट्रिंग देना चाहते हैं तो सिंपली आप इसी स्ट्रिंग को जस्ट, uh, गिव the string, जो भी स्ट्रिंग होगी, और मैं इस स्ट्रिंग को मैं इस हेलो की तरफ मैं पॉइंट करेंगे, और जैसे ही आप इस स्टेटमेंट को आप यहाँ से print करेंगे तो सिंपली आपके पास सेम स्ट्रिंग यहाँ पर आउटपुट पे आ जाएगा। अब जैसे कि अगर मैं इसको print करूँगा तो आप चेक कर सकते हो कि जो इसका आउटपुट है वो यहाँ पर welcome है।
अब यानी कि अगर कोई भी वेरिएबल आप यूज़ करते हो, राइट, मैं अगर जावा की बात करता हूँ, जावा में अगर मुझे दो वेरिएबल्स को क्रिएट करना है जो कि इंटीजर है, तो मुझे सबसे पहले मुझे बताना पड़ेगा कि आपकी कौन सी क्लास है, क्या पब्लिक है या फिर वो प्राइवेट है या फिर प्रोटेक्टेड है, क्या ये स्टैटिक है और आपका मेन फंक्शन है, राइट। उसके बाद हम यहाँ से अगर आप चेक करेंगे, हमें बताना पड़ेगा कि हमारे पास किस तरह का वेरिएबल है। जैसे यहाँ पर Himanshu and Shalini, these are two variables, ये दोनों जो है एक variables हैं जिसका टाइप जो है वो इंटीजर है। यानी कि कहने का मतलब है अगर मैं यहाँ से चेक करूँगा तो हिमांशु जो है, ठीक है, तो हिमांशु के अंदर जो वैल्यू होगी that will be ten, और उसी तरीके से शालिनी जो यहाँ पर वैल्यू है वो आपके पास ट्वेंटी है, और जो मेरा आउटपुट होगा that is system dot out dot print L N, तो जो भी आपके पास है आउटपुट में आपके पास आएगा द सम, जो आउटपुट आपके पास आएगा which is ten plus two that is thirty, तो यहाँ से वैल्यू यहाँ पर थर्टी निकलेगी इन जावा। तो जावा के अंदर ये सभी सिर्फ जस्ट दो वैल्यूज़ को अगर हमें ऐड करना है तो इतनी सारी चीज़ें हमें यहाँ पर करने की रिक्वायरमेंट है। और वही अगर मैं सी प्रोग्रामिंग को आप यूज़ करेंगे तो सी प्रोग्रामिंग के अंदर पहले हम लोग बताते हैं कि बेसिक हमारे पास हैश इंक्लूड हम लोग यूज़ करते हैं, यानी कि स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट इनपुट हम लोग यहाँ से यूज़ करते हैं। मेन फंक्शन है, यहाँ पर भी दो वेरिएबल हमें बनाना पड़ेगा और जो भी उसका आउटपुट है आप इसको यहाँ से print कर सकते हैं। तो यानी कि अगर इन दोनों स्टेटमेंट्स को अगर आप चेक करोगे ना कितनी लाइन ऑफ कोड है, राइट, तो one, this is two, this is three, this is four, five, six, उसी तरीके से यहाँ पर भी one, two, three, four, five और सिक्स, तो यहाँ पर भी टोटल सिक्स लाइंस की हमें ज़रूरत है। लेकिन वही सेम चीज़ अगर मैं python में यूज़ करना चाहते हैं तो ऑटोमेटिकली आप सिर्फ एक वेरिएबल बनाएंगे हिमांशु और उसकी वैल्यू को यहाँ पर एलोकेट कर देंगे, ऑटोमेटिकली इसकी जो वैल्यू है वो यहाँ से एलोकेट हो जाएगी। ऐसे ही शालिनी, इसकी जो वैल्यू होगी वो ट्वेंटी होगी और डायरेक्टली आप सिर्फ स्टेटमेंट को आप print करें और print करने से जो आउटपुट आपके पास आएगा that will be thirty, जो यहाँ से थर्टी होगी। अगर आप इसको चेक करेंगे, अगर मैं स्टेटमेंट को आप चेक करेंगे, if want to run it, तो मैं इसको रन करेंगे तो आपका जो आउटपुट है आप चेक कर सकते हो that is sum is thirty. तो that is so easy, ये बहुत ज़्यादा ईजी है। अब जो नेक्स्ट हमारे पास होता है that is called as identifiers. अब आइडेंटिफायर्स होता क्या है? आइडेंटिफायर होता है कि जो भी आपके पास कोई भी आपके पास वेरिएबल है या फिर अगर आपके पास कोई भी फंक्शन है या फिर आपकी कोई भी क्लास है, आपका मॉड्यूल है या फिर कोई ऑब्जेक्ट है, उन सब का जो भी हम लोग नाम हम लोग दे पाते हैं उस नाम को हम बोलते हैं यहाँ से आइडेंटिफायर। तो हम इसको आइडेंटिफायर यहाँ से बोलते हैं, राइट।
सो फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इस पुराने प्रोग्राम की तरह पे, अगर मैं इस प्रोग्राम को अगर मैं यहाँ से चेक करेंगे तो यहाँ से ये जो हिमांशु जो है ये एक वेरिएबल है, लेकिन इसका नाम क्या है, द नाम इज़, जो नेम इज़ हिमांशु, और ये हिमांशु जो है this is identifier, तो ये एक एज ए आइडेंटिफायर की तरह इसको काम कर रहा है। सो, क्या क्या इसके रूल्स हैं, तो आप जैसे देख सकते हो जो भी आपके पास आइडेंटिफायर है it can be any combination of upper case और लोअर केस। इसके अंदर कोई भी अपर केस और लोअर केस दोनों चीज़ें यहाँ पर हो सकती हैं। उसके अंदर कुछ डिजिट्स भी हो सकती हैं और उसके साथ साथ कोई अंडर अंडर स्क्रॉल भी यहाँ पर हो सकता है। जैसे अगर एक वेरिएबल का नाम है माई वेरिएबल, राइट, तो इसके अंदर आपके पास एक लोअर केस भी है, यहाँ पर एक अपर केस भी है, राइट। तो ये एक आइडेंटिफायर है, ये भी एक आपके पास एक आइडेंटिफायर है क्योंकि वेरिएबल एक हमने स्ट्रिंग यहाँ मतलब इसका नाम यहाँ से दिया है, लेकिन उसके साथ साथ हम यहाँ पर अंडरस्क्रॉल को भी यूज़ कर सकते हैं। उसी तरीके से ये वाला भी आपके पास एक आइडेंटिफायर्स है, ठीक है। But the something that you should know, an identifier can not start with one. जैसे अगर आपके पास कोई वेरिएबल है, जैसे वन वेरिएबल, अगर मैं इसका आइडेंटिफायर का नाम मैं लूँगा जहाँ पर पहली नंबर जो है वो एक नंबर है, मतलब जो आइडेंटिफायर है उसका नाम अगर एक जो एक डिजिट है, तो because वो डिजिट है तो वो एक वैलिड नहीं होगा। उसी तरीके से आपके पास कोई जो स्पेशल Variables हैं, राइट, वो भी यहाँ पर अलाउड नहीं है, जैसे एक्सक्लेमेशन, हैश, परसेंटेज, डॉलर, तो ये सब चीज़ें यहाँ पर अलाउड नहीं है। उसके अलावा identifiers can be any length, कोई ये कोई भी लेंथ पे यहाँ पर हो सकता है। अब जैसे अगर आप स्टेटमेंट को आप चेक करेंगे तो पहला एक वेरिएबल मैंने बनाया है that is cash. तो कैश जो है एक आइडेंटिफायर है और ये वैलिड है, this is perfectly fine, इसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन यहाँ पर अगर आपके पास डॉलर आप यूज़ कर रहे हो तो डॉलर यहाँ पर अलाउड नहीं है। तो कैसे क्यों नहीं है, क्योंकि आपको थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको यहाँ से बताया था कि आपके पास स्पेशल सिंबल्स हम अलाउड नहीं करते। तो अब जैसे पहला जो प्रोग्राम है अगर आप इसको चेक करेंगे, मैं इसको रन करूँगा तो परफेक्टली यहाँ पर काम कर रहा है, इसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर सेकंड केस में अगर आप चेक करेंगे, अगर मैं इसको रन करने की कोशिश करूँगा तो there is an error. तो यहाँ पर एक आपके पास एरर है। ये क्या बोल रहा है यहाँ पर, सिंटेक्स एरर, इनवैलिड सिंटेक्स। ऐसा क्यों? क्योंकि यहाँ पर ये जो मैंने यूज़ किया है which is dollar, so dollar is not allowed, dollar जो है वो यहाँ पर अलाउड नहीं है।
इसके अलावा so this identifier should not start with a digit, तो एक डिजिट पे अलाउड नहीं है। जैसे अगर किसी का नाम मैंने लिखा है अजय, और अजय का जो सबसे पहले नंबर जो मैंने यूज़ किया है वो एक डिजिट है जिसकी वैल्यू वन है, तो वो यहाँ पर अलाउड नहीं है, दिस इज़ नॉट अलाउड। लेकिन अजय के बाद अगर वन हो तो वो परफेक्टली फाइन है। अब जैसे इस प्रोग्राम में आप चेक करने की कोशिश करेंगे तो ये आपके पास one Ajay is equal to ten and print one Ajay. तो ये जो स्टेटमेंट है अगर मैं इसको रन करने की कोशिश करेंगे, now there is an error, तो यहाँ पर एक एरर होगा। अगर इसको रन करेंगे तो you can see there is a syntax error, तो यहाँ पर सिंटेक्स एरर यहाँ पर होगा। लेकिन अगर मैं इस केस की बात करते हैं तो यहाँ पर Ajay one is equal to ten, तो ये जो है ये परफेक्टली फाइन है क्योंकि नंबर जो है इसके लास्ट में है, इसके बीच में भी हो सकता है लेकिन स्टार्टिंग पे नहीं हो सकता। तो अगर हम इसको रन करने की कोशिश करोगे you can see not a problem. Even अगर मैं यहाँ पर कुछ और नंबर को बीच में भी डाल रहा हूँ यहाँ से, और अगर मैं इसको रन करने की कोशिश करूँगा स्टिल नॉट अ प्रॉब्लम, यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट आपके पास जो आइडेंटिफायर्स हैं, जैसे ये एक मैंने बनाया है लेकिन इसके अंदर मैंने ये नहीं बताया कि ये किस टाइप का है, क्या ये इंटीजर है, क्या ये किस तरह का टाइप है, वो मैंने यहाँ पर नहीं बताया है। तो अगर मैं इसको रन करने की कोशिश करूँगा आप चेक कर सकते हो इट इज़ अनडिफाइंड, ये अनडिफाइंड है क्योंकि हमें नहीं पता कि ये एक वेरिएबल तो है लेकिन वेरिएबल किस टाइप का है तो ये हमें नहीं बताया है। लेकिन अगर मैं इसकी जगह पर ज़ीरो मैं अगर मैं यहाँ से करूँगा तो अब इसका मतलब है अब हमें पता है कि ये जो है एक, ये जो ज़ीरो जो है वो यहाँ पर एक you know this is a value of integer, वो एक इंटीजर वैल्यू है। तो अगर इसको रन करने की कोशिश करूँगा, रन इट अगेन, तो अगर रन करेंगे तो इसका कोई आउटपुट नहीं आया। आउटपुट क्यों नहीं आया? क्योंकि स्टेटमेंट इज परफेक्टली फाइन लेकिन मैं इसकी वैल्यू को print नहीं किया है। यानी कि अगर मैं इसके अंदर एक छोटी सी स्टेटमेंट यहाँ से ले रहा हूँ विच इज़ print, और print के साथ मैं इस नाम को यहाँ से डाल रहा हूँ विच इज़ आकाश, ठीक है, और मैं इसको print करने की अगर कोशिश करूँगा तो आप देख सकते हो इसकी वैल्यू जो है वो ज़ीरो यहाँ से print हो जाएगा। Next, identifiers are case sensitive. तो जो भी आपके आइडेंटिफायर्स है वो केस सेंसिटिव होते हैं। तो केस सेंसिटिव का मतलब क्या है कि अगर एक किसी का आइडेंटिफायर मैंने बनाया है जिसका नाम अजय है, राइट, अगर मैं इस अजय को बोलते हैं और ये कैपिटल ए के साथ अजय है तो these are two different variables, ये दोनों अलग अलग Variables हैं क्योंकि जो इसका वो कैपिटल है या स्मॉल है वो केस सेंसिटिव है। तो यानी कि अगर मैं इसकी वैल्यू को मैं बताऊंगा तो एक वेरिएबल बनेगा जिसकी वैल्यू यहाँ पर टेन होगी और यहाँ पर आप चेक करेंगे इसकी वैल्यू जो है वो यहाँ पर हंड्रेड होगा, ठीक है। तो अगर मैं इस स्टेटमेंट को अगर मैं यहाँ से एग्जीक्यूट करने की कोशिश करूँगा, just run this statement and you can see कि अजय की वैल्यू को अगर मैं यहाँ से print करने की कोशिश करूँगा तो these are two different variables और दोनों की अलग अलग वैल्यूज़ हैं, तो हम इसको print कर सकते हैं। तो इसकी वैल्यू यहाँ पर टेन आएगी और यहाँ पर इसकी वैल्यू आएगी हंड्रेड।
नेक्स्ट, जैसे बताया आइडेंटिफायर, तो आइडेंटिफायर के क्या-क्या रूल्स यहाँ पर हो सकते हैं। तो अगर आप यहाँ से चेक करेंगे तो ये जो आपके पास है अजय 23, तो ये वैलिड नहीं है। क्यों? क्योंकि इसकी पहली जो है एक डिजिट से स्टार्ट हो रहा है जो कि वैलिड नहीं है। नेक्स्ट जो है ये परफेक्टली फाइन है क्योंकि अजय जो है एक आ, हमने इस वेरिएबल आइडेंटिफायर को मैं यहाँ से बना पाया और उसके बाद एक नंबर डाल सकते हैं, not a problem. Even अगर हिमांशु टू कौशिक हम लोग करेंगे that is perfectly fine, लेकिन ये जो है वो यहाँ पर वैलिड नहीं है क्योंकि यहाँ पर कैश में ये डॉलर जो है स्पेशल you know special symbol है तो हम इसको यूज़ नहीं कर सकते। इवन यहाँ पर अंडरस्क्रॉल जो है वो अलाउड है, लेकिन हम डी एफ और इफ़ को यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि ये कुछ ऐसे सिंबल्स हैं जो हम पहले से ही हम इसको रिजर्व वर्ड हम लोग बोलते हैं और we can not use any reserved word. हमें रिजर्व वर्ड्स को हम लोग यहाँ से यूज़ नहीं कर सकते। अब python के अंदर हमारे पास लगभग 33 हमारे पास you know reverse words हमारे पास होते हैं। जैसे python में 3.6 को अगर मैं यूज़ करूँगा तो वहाँ पर टोटल 33 कीवर्ड्स हमारे पास हैं, जैसे true, false, none, and, or, not, is, if, else, else, while, or, break, continue, return, in, yield, try, except, finally, raise, assert. तो अगर आप चेक करेंगे, सबको ऐड करने की कोशिश करोगे तो यहाँ पर टोटल 33 रिवर्स रिजर्व वर्ड्स हैं। अब जनरली इसका यूज़ क्या है, जब भी आप कोई आइडेंटिफायर बनाएंगे तो इस आइडेंटिफायर में मैं इन नाम को उसमें नहीं डाल सकते कि जो भी आइडेंटिफायर है उसके अंदर ये चीज़ यहाँ पर नहीं हो सकती। अब ये कौन-कौन से है मैं आपको यहाँ से बता देता हूँ, बट अगर आप समझने की कोशिश करें, अगर मैंने एक वेरिएबल मैंने यहाँ से बनाया है जैसे a is equal to true, ठीक है, तो ये जो है वो यहाँ पर अलाउड नहीं है, this is not allowed. देखो अगर मैं करता हूँ a is equal to true, ठीक है, तो ये वैलिड नहीं है। अगर मैं बोलूँगा a is equal to true तो ये जो है ये अलाउड है क्योंकि इसको एज ए स्ट्रिंग की तरह यूज़ करते हैं। अगर मैं a is equal to capital true तो ये यहाँ पर अलाउड है क्योंकि ये जो दिखा रहा है ये बता रहा है कि ये ट्रू है या फॉल्स है, इस वैल्यू को हम लोग यूज़ कर सकते हैं। लेकिन a is equal to this value तो ये भी यहाँ पर सही है क्योंकि ये एज ए स्ट्रिंग की तरह यूज़ कर रहा है। तो ये जो ट्रू है ना ये बुलियन वैल्यू होती है, so this is representing boolean, ये बता रहा है कि इसकी वैल्यू जो है वो बुलियन है, लेकिन ये बुलियन में नहीं आएगा। अब कौन-कौन से रिजर्व्ड वर्ड्स हमारे पास है, इसका नाम देखने के लिए जस्ट इंपोर्ट कीवर्ड्स, जो भी कीवर्ड्स आप इसको इंपोर्ट कर सकते हो। और जब आप इसकी वैल्यू को print करेंगे तो कीवर्ड डॉट के डब्ल्यू लिस्ट हम लोग यहाँ से निकालेंगे। अगर इसको रन करने की कोशिश करेंगे तो जितने भी ये सभी आपके पास है आप यहाँ पर अवेलेबल है। आप कोई भी आइडेंटिफायर के अंदर ये वाले जो वर्ड्स कीवर्ड्स हैं हम लोग यूज़ नहीं कर सकते। इसके अलावा एवरीथिंग is perfectly fine, सब कुछ यहाँ पर परफेक्टली फाइन है। Okay, so I hope you understand this. ये कुछ चीज़ें हैं आपके साथ कवर हुआ होगा। Now let's meet in the next session और, और भी बहुत सारी चीज़ों को हम लोग यहाँ से डिस्कस करेंगे। जनरली जो सेशन है मैं बहुत शॉर्ट में ही मैंने इसको यूज़ किया है। मैंने यूज़ इसलिए क्यों किया है क्योंकि हमें पता है कि आपको थोड़ा सा सी और सी प्लस का बैकग्राउंड आपको पास पहले से पता है, तो ये चीज़ें करना आपके लिए बहुत ईजी होगा। Now next meet in the next session.